हाई फ्रेंट्स वेलकम टू मैं न्यू ब्लोग और आई होब कि आप सब अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ तो फ्रेंट्स अभी दो पहर का लगभग एक बज चुका है और मैं घर पहुंच चुकी हूँ आप लोग देख सकते हैं कि मैं अभी घर के बाहर आई हुई हूँ घर क्यांगन में भी नहीं हूँ थोड़ा से साइड में आई हुई हुई हूँ और अभी मतलब है कि एक भी बज चुका है तो मैं वहां सनिकली थी करीबन आने के लिए लगभग मतलब बारब साड़े ग्या के लिए लेकिन मतलब पहनी थी आने से पहरे तो मुझे बहुत ही ज्यादा ठंधी लग रही थी तो फिर मैं आओ जैकेट पहन ली हूँ तो फिर मुझे तब जाकर थोड़ा से सांथ हो और आने ताइम मोटर में और भी ज्यादा हावा चल थी तो बहुत ज्यादा ठंधी लग रही थी तो आप लोग यहां कना जारा देख सकते हूं इधर क्या क्या स्ट्री का पाउधा सब लगा हुआ है तो अभी हम जा रहे हैं घर अंदर हमको कपड़ा सब चेंज करना है और ममी पापा भी घर में नहीं है वो लोग चल गए हैं बक्री चरानी के लिए दोनों ज होती हूं और यहीं वला रोम में रहती हूं और आप लोग देख सकते हैं आप जारू सब भी ममी टांग दी है और अभी लाइट है इस वज़ा से लाइट भी जल रहा है तो और मैं क्या बूलो अभी तुम्हें जा रही हूं फिर ममी क्या सखाना सबजी से बनाई है उससे पहले देख लेती हूं उसके बाद में मैं कपड़ा चेंज करूंगे तो चली आप लोगों को भी दिखाते हैं चन रूम पहुंच चुकी हूं और देखती हूं कि क्या कैची बना हुआ है यह तो चावाल ही है मैं जान रही हूं और अभी काफी ज़्यादा चावाल भी मैं अभी घर के बाहर आ गई हूं और मैं खाना भी नहीं खाई क्योंकि मुझे भूख नहीं लगा था इस वज़ा से मैं ने जो बिस्कुट लेक आया था मेरा बड़े पाटी वाला जो बचा हुआ था तो उसे लेक आई हुए थी मैं उसे ही खाली मुझे भूख भी नहीं अभी लग भाग तीन बजने वाले हैं और मैं साम में घर जाओंगी और घर जाने के बाद में खाना सब्जी से बनाओंगी खाओंगी तो देखिए मैं साम होने के बाद में घर आ गई हूं और घर आने के बाद में है कि मैं देखिए कि हम लोग बकरी बांधा हुआ है बड़ी वाली बक्ती भी आगई पीने के लाप लोग देख सकते हैं कितना ही ज्यादा और फिर अंदर आने के बाद में है कि मैं जालू सब कर ली हाथ पर सब दो ली हूँ और मैं खाना बनाने लगी हूँ और ममी पापा तो अभी मतलग क्या बुलेंग उधरी हैं मैं कहीं छ खाना बनाई थी सबरे में और सबजी बनाई थी वो सब सारा कुछ बचा हुआ ही है फिर मैं खाना पीना सब खाली और आप लोगों को नहीं देखाई क्योंकि क्या बोलोंगी मतलब बस नहीं दिखा पाई आप लोगों को फिर मैं मतलब बेट सब बनाना शुरू कर दी हू तो सबसे पहले मैं मचरदानी को बांध ली हूँ और सबतरब चारो कोना से उसके बाद में इस सबतरब कपड़ा के जाद देती हूँ ताके अंदर कुछ घूस ना पाएं देख सकते हैं कि फाइनली मेरा बेट भी इस तरह सारा कुछ बन गया और इसमें मुझे बहुत महनत करना पड़ा था क्योंकि अभी घर में कोई नहीं है इस वज़ा से बेट में बहुत जोला हूँ तो मुझे बेट से सब उठाना पड़ा दूसरा फिर बिचाना पड़ा मच चरदानी बांधवा मतलब बेट रेडी हो चुका है और मैं खाना पीना भी खा ली हूँ क्योंकि आप लोगों को मैं वीडियो नहीं दिखा पाई क्योंकि लाइट कट गए थी इस वज़ा से तो मेरे जैसे खाना बना मैं उससे आलू का भुंजिया बना ली जो चावाल थ जो कि बहुत अच्छा लगा मतलब बहुत दिन के बाद मैं खाई नहीं फिलाल मैं नहीं खाई हुए थी इस वज़ा से आप लोग देख सकते हैं कि इसमें मैंने दूद का खेसा जमाया हुआ था उभी बकरी बकरी का दूद और मुझे बहुत जादा अच्छा लगा खाने आज का वीडियो इंड कर रहे हैं अगर आप लोगों को मतलब मेरा वीडियो अच्छा लगा तो जादस जादस स्यार कीज़ेगा लाइक कीज़ेगा और यदि आप मेरे चैनल में नहीं हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब पर लेजेगा तो चलिए हम आज का वीडियो करें आप सभी को क्या वो लेंगें गुट नाइट अपना ख्याल रखना चाहिए